हेलो गाइस, welcome और welcome back to my channel Twisted Kahaniya. मेरा नाम है कनिका और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक बहुत ही हॉरिबल, एक बहुत ही हॉरिफिक serial killer स्टोरी। इस स्टोरी को शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को एक वार्निंग दे दूँ कि अगर आप लोग कुछ खाने पीने की सोच रहे हैं इस स्टोरी को सुनते हुए तो प्लीज़ इस आइडिया को ड्रॉप कर दीजिए, क्योंकि हो सकता है कि इस स्टोरी के दौरान आप लोग बहुत ज़्यादा डिसगस्टेड महसूस करें और इसी कारण से मैं आपको कुछ भी ना खाने की वार्निंग दे रही हूँ इस स्टोरी को सुनते हुए। ये केस है एक बहुत ही famous serial killer Peter Kurten का, और मैं आप लोगों से पहले ही कहना चाहती हूँ कि हो सकता है कि इस स्टोरी के मुझे दो पार्ट्स बनाने पड़ें। peter kurten को किंग ऑफ द परवर्ट्स भी कहा जाता था और इसको एक और निकनेम दिया गया था जो कि था द vampire of डॉर्फ। अब इसको ये सारे निकनेम्स क्यों दिए गए इसके बारे में हम आगे चलकर बात करेंगे, तो सीधे चलते हैं हम अपनी स्टोरी की तरफ। peter kurten का जन्म हुआ था ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ मई 1883 को। हाँ, आपने सही सुना है, इसका जन्म 1883 में हुआ था, यानी कि हम कह सकते हैं कि ये स्टोरी थोड़ी सी पुरानी है। लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है कि इस स्टोरी के पुराने होने की वजह से इसके डिटेल्स अवेलेबल नहीं हैं, बल्कि सच तो यह है कि इस स्टोरी के बहुत सारे डिस्टर्बिंग डिटेल्स मौजूद हैं। पीटर का जन्म हुआ था मलहाइम सिटी में, जो कि जर्मनी में है, और पीटर के कम से कम तेरह यानी कि थर्टीन भाई बहन और थे। लेकिन पीटर का बचपन कोई बहुत अच्छा नहीं बीता था। उसका घर एक अच्छा या आइडियल घर नहीं था। हम ये भी कह सकते हैं कि इसका बचपन काफ़ी बुरा था। इसके जो पिता थे वो एक सैंड मोल्डर थे और वो बहुत ही कम पैसा अपने इस काम से कमा पाते थे। इसकी जो माँ थी वो एक हाउसवाइफ थी, वो घर पर ही रहकर अपने बच्चों की देखभाल करती थी। और जो पीटर के डैड थे वो अच्छे से कमा तो नहीं पाते थे, लेकिन इसके अलावा भी वो एक अच्छे व्यक्ति नहीं थे। अच्छा व्यक्ति होना तो बहुत दूर की बात है, हम कह सकते हैं कि इसके पिता एक मॉन्स्टर जैसे थे। वो शायद ही थोड़ा बहुत पैसा बड़ी मुश्किल से कमा पाते थे, लेकिन अपने इस बड़े परिवार को चलाने के लिए, जिसमें कि तेरह बच्चे और कम से कम दो एडल्ट्स शामिल थे, यानी कि फिफ्टीन लोगों की उनकी फैमिली थी, उसको चलाने के लिए पैसे पूरी तरह से नाकाफ़ी थे। वो जो भी पैसा फिर भी कमा कर लाते थे वो अपने ऊपर खर्च करते थे उसको। वो रोज़ शराब पीते थे, कोई भी दिन ऐसा नहीं जाता था कि वो शराब ना पिएं। अब शराब पीने से जो थोड़ा बहुत पैसा बच जाता था वो अपने बच्चों पर वो खर्च करते थे। इनका जो घर था वो एक वन बेडरूम अपार्टमेंट था। फिफ्टीन लोग सिर्फ एक ही बेडरूम को शेयर किया करते थे। इनके जो बच्चे थे ये ज़्यादातर समय भूखे रहते थे क्योंकि इनके पास पैसा ही नहीं होता था खाना खरीदने के लिए। इस वन बेडरूम अपार्टमेंट में रहते हुए इसके जो पिता थे वो कई बार बहुत ज़्यादा नाराज़ हो जाते थे, बहुत ज़्यादा एग्रेसिव हो जाते थे, चीज़ें तोड़ने लगते थे घर की, और अपनी वाइफ को अपने बच्चों के सामने ही इतनी बुरी तरीके से पीटते थे कि वो पूरी तरह से नीली पड़ जाती थी और कई बार उनकी वाइफ का ब्लड वगैरह निकलने लगता था, लेकिन उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता था। वो अपने बच्चों के सामने ही अपनी वाइफ को एब्यूज़ करता था।
इसके अलावा पीटर के पिता अपने बच्चों को भी बुरी तरीके से पीटते थे, जिसमें से सबसे ज़्यादा मार पीटर को पड़ती थी, क्योंकि वो बच्चों में सबसे बड़ा था। इसके अलावा पीटर के पिता जो करते थे, वो और भी ज़्यादा डिस्गस्टिंग और डिस्टर्बिंग था। वो अपने बच्चों के सामने ही अपनी वाइफ का रोज़, यानी कि हर सिंगल डे रेप किया करते थे। उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता था कि वहाँ पर बच्चे मौजूद हैं। लेकिन ये अब्यूज़ वो सिर्फ अपनी वाइफ का ही नहीं करते थे, बल्कि अपनी बेटियों के साथ भी वो व्यक्ति रेप किया करता था और बाकी बच्चों को मजबूर करता था कि इन सारी चीज़ों को होते हुए वो वहाँ पर खड़े होकर देखें। ये सारी चीज़ें पीटर की ज़िंदगी में कई सालों तक चलती रही और यहीं पर पीटर ने सबसे पहले इन सारे अब्यूज़ को होते हुए देखा था। और ऑब्वियसली ये सारी चीज़ें एक बच्चे के लिए बिल्कुल भी हेल्दी नहीं थी और ये सारा जो उसका एक्सपीरियंस था ये आगे की उसकी ज़िंदगी में रिफ्लेक्ट होता है। अब धीरे धीरे पीटर नाइन ईयर्स ओल्ड हो गया। अभी तक पीटर फिजिकल और सेक्सुअल असॉल्ट दोनों ही देख चुका था और एक छोटे बच्चे के लिए ये अपने आप में एक बहुत ही बड़ी बात थी। उसकी एक बहुत ही अजीब सी आदत थी और ये आदत ये थी कि वो अक्सर अपने घर से भाग जाया करता था और मुझे लगता है कि ये स्वाभाविक भी था। ऐसे नरक जैसे घर में रहने से उसको अच्छा लगता होगा कि वो भाग जाए। अब जब पीटर घर से भागता था तो इसके पास पैसे तो होते नहीं थे कि वो कहीं दूर चला जाए। वो घर से भागकर आसपास के जंगलों में चला जाता था। कई कई दिन तक वो इन जंगलों में ही छुपा रहता था, वहाँ पर कैंपिंग करता रहता था। बस वो अपने पिता से बचना चाहता था। यहीं से पीटर ने क्राइम की दुनिया में प्रवेश किया। वो एक पिक पॉकेट बन गया, यानी कि एक जेब कतरा बन गया। वो कई बार लोगों के घर में घुसकर छोटा मोटा सामान चुरा लिया करता था। इसके अलावा उसने अपने बचपन में, यानी कि नाइन ईयर्स की एज में, एक बहुत ही ख़तरनाक क्राइम किया। जब पीटर इन जंगलों में जाया करता था तो कई बार उसको वहाँ पर दूसरे बच्चे भी मिल जाते थे, घूमते फिरते हुए, खेलते हुए। कई बच्चों की इसके साथ दोस्ती हो जाती थी। और तब एक दिन इसने एक बच्चे के साथ मिलकर एक होममेड राफ्ट बनाई, जो वुड वगैरह होते हैं, तने वगैरह, उनको जोड़कर एक राफ्ट बनाई। और उसके बाद इन लोगों ने डिसाइड किया कि हम नदी में इसको उतारेंगे और थोड़ा सा बोटिंग करके आएंगे। ये उस बच्चे के साथ रिवर में उतर गया। ये जो रिवर थी बहुत अच्छी कंडीशन में नहीं थी, ये बहुत ज़्यादा गहरी थी, वहाँ पर कोई भी सुरक्षा के इंतज़ाम नहीं थे, वहाँ पर लोग नहीं थे आसपास। ये लोग लेकिन अपनी राफ्ट में बैठे हुए थे, राफ्ट में इनको कोई भी ख़तरा नहीं था। लेकिन अचानक ही पीटर की इच्छा होने लगी कि इस लड़के को, जो कि उसके साथ राफ्ट में बैठा हुआ था, वो धक्का देकर राफ्ट में से नीचे गिरा दे। अब पता नहीं उसके मन में ये इच्छा कहाँ से आई, लेकिन इसकी इच्छा बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होती चली गई। वो देखना चाहता था कि जो व्यक्ति पानी में गिरता है वो किस तरह से डूबता है। वो उस बच्चे को डूबते हुए देखना चाहता था।
अब उसने उस बच्चे को धक्का देकर राफ्ट से नीचे गिरा दिया। उसका ये जो फ्रेंड था वो बहुत डेस्परेटली ट्राई कर रहा था राफ्ट में वापस क्लाइंब करने के लिए। वो चाहता था कि उसका हाथ पकड़कर पीटर उसको राफ्ट में वापस चढ़ा दे, लेकिन तब तक भी पीटर का मन नहीं भरा था। वो अभी भी और ज़्यादा देखना चाहता था। शायद वो ये देखना चाहता था कि कोई व्यक्ति डूबकर कैसे मरता है। बाद में पीटर ने जानबूझकर उस राफ्ट को अपने फ्रेंड के ऊपर चढ़ा दिया, जहाँ पर वो डूब रहा था उसी जगह पर ले गया वो अपनी राफ्ट को, ताकि उसका जो फ्रेंड है वो इस राफ्ट के नीचे ट्रैप हो जाए। फाइनली ऐसा ही हुआ, वो बच्चा धीरे धीरे करके पानी में डूब गया और पीटर बिल्कुल शांति से अपनी राफ्ट को चलाता हुआ किनारे पर आ चुका था। पीटर सिर्फ नौ साल की उम्र में एक दूसरे बच्चे का खून कर चुका था, उसका मर्डर कर चुका था और उसको कोई फ़र्क भी नहीं पड़ा था। लेकिन अब पीटर को देखकर ये साफ पता चलता था कि वो बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब्ड है, सेडिस्टिक है और लोगों को पीड़ा में देखकर उसको बहुत ज़्यादा खुशी होती थी। बाद में जब लोगों को उस बच्चे की लाश मिली तो उन लोगों को ऐसा लगा कि एक एक्सीडेंट है, क्योंकि बच्चे उस नदी के किनारे खेलते रहते थे। किसी ने भी ये सोचा ही नहीं कि एक मर्डर भी हो सकता है, एक बच्चा दूसरे बच्चे को पानी में पुश कर सकता है। अब पीटर को ये देखकर बहुत ही अच्छा लगा कि किसी ने भी उसके ऊपर शक नहीं किया, उसको कोई भी परिणाम नहीं भुगतने पड़े और तब उसने डिसाइड किया कि इस काम को वो दोबारा करेगा। यानी कि अभी भी एक कत्ल करने के बाद उसका मन नहीं भरा था, वो इन सारी चीज़ों को दोबारा से एक्सपीरियंस करना चाहता था। अब वो एक दूसरे लड़के को लेकर उस राफ्ट में फिर से नदी में गया कुछ दिनों के बाद। बाद में इस लड़के को भी उसने पानी में पुश कर दिया, फिर से वो लड़का वहाँ पर डूब कर मारा गया और फिर से जब लोगों को लाश मिली तो उन्हें ऐसा लगा कि ये एक एक्सीडेंट है। नौ साल की उम्र तक अब पीटर दो बच्चों का कत्ल कर चुका था। अब 1894 का साल आ गया। हाँ, हम अभी तक 1800s में ही हैं, अभी तक हम 1900 में नहीं पहुँचे हैं। 1894 आते आते तक पीटर की फैमिली ने डिसाइड किया कि वो लोग रीलोकेट करेंगे और अब ये लोग उस शहर में जिसमें ये रह रहे थे उससे 20 माइल साउथ की तरफ शिफ्ट कर गए और इस नए शहर का नाम था डसलडोर्फ। अब आगे इस केस में जो भी क्राइम हुए वो इसी शहर में होने वाले थे। जब ये लोग इस नई जगह पर शिफ्ट हुए तब पीटर के पिता को लग रहा था कि शायद उनको एक अच्छी जॉब मिल जाएगी, उनको शायद ज़्यादा पैसा मिलने लगेगा और वो शायद अपने ऊपर ज़्यादा पैसा खर्च कर पाएंगे। अब यहाँ पर आने के बाद पीटर के पिता को एक बेटर जॉब मिल गई, वो अच्छा पैसा कमाने लगे, लेकिन उनके फैमिली की कंडीशन बिल्कुल भी नहीं सुधरी क्योंकि ये सारा पैसा वो सिर्फ अपने ऊपर खर्च करते थे। उनका जितना भी वायलेंट बिहेवियर था वो अभी भी लगातार जारी था। वो अभी भी अपनी वाइफ को लगातार रेप कर रहे थे, अपने बच्चों के सामने रेप कर रहे थे और साथ ही अपनी बेटियों के साथ भी असॉल्ट कर रहे थे।
पीटर यहाँ पर आने के बाद भी लगातार घर से भागता रहता था, क्योंकि अभी भी वो इस घर से अपने पिता से बचना चाहता था। और ये बहुत ही आयरनिक है क्योंकि आगे चलकर उसको पता ही नहीं था कि वो अपने ही पिता की कॉपी बनने वाला था। जब पीटर धीरे धीरे फोर्टीन ईयर्स का हुआ, तब इसके पिता को अरेस्ट कर लिया गया और इसके पिता के ऊपर चार्जेस लगे थे अपनी सबसे बड़ी बेटी का रेप करने के। लेकिन बाद में जब ये केस कोर्ट में गया तो इसके ऊपर सिर्फ इंसेस्ट के चार्जेस लगे, जो कि बहुत ज़्यादा क्रेजी था। उसके ऊपर कोई भी रेप के चार्जेस लगे ही नहीं और उसको सिर्फ 18 मंथ्स की ही सज़ा हुई, यानी कि डेढ़ साल की। जब इसके पिता अरेस्ट हो गए तो फाइनली पूरी तरह से पीटर अपने घर लौट आया, क्योंकि अब शायद वो अपने पिता की जिम्मेदारी खुद उठाना चाहता था। वो इस घर का फादर फिगर बनना चाहता था। लेकिन मैं आपको यहाँ पर पीटर के अतीत की एक और बात बताने वाली हूँ जो कि बहुत ज़्यादा डिस्टर्बिंग है। जब पीटर नाइन इयर्स ओल्ड था, यानी कि कुछ साल पहले की मैं आपको बात बता रही हूँ, तब उसकी एक रिलेशनशिप बन गई थी एक पड़ोसी के साथ जो कि एक डॉग कैचर था। और ये रिलेशनशिप बहुत ज़्यादा वियर्ड थी। ये रिलेशनशिप इसलिए वियर्ड थी क्योंकि ये जो व्यक्ति था ये अपने आप में बहुत ज़्यादा वियर्ड था। ये जो व्यक्ति था एक डॉग कैचर था, यानी कि कुत्तों को पकड़ता था, लेकिन ये एक एनिमल लवर नहीं था, बल्कि इसकी जो हरकतें थीं वो बहुत ही ज़्यादा डिस्टर्बिंग थीं। जब भी ये किसी कुत्ते को पकड़ता था तो ये उस डॉग को री होम करने के बजाय या उसको शेल्टर में भेजने के बदले उसके साथ बहुत ज़्यादा टॉर्चर करता था। इस व्यक्ति को बीस्टियलिटी में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट था। जब ये व्यक्ति किसी डॉग को पकड़ कर लाता था तो सबसे पहले उसकी टेल को, यानी कि उसकी पूंछ को तोड़ देता था, ये देखने के लिए कि वो डॉग हेल्दी है या नहीं है। अब मुझे बिल्कुल नहीं पता कि किसी डॉग की टेल को तोड़कर ये कैसे पता चलता है कि डॉग हेल्दी है या नहीं है। इसका कोई भी लॉजिक है या नहीं है मुझे बिल्कुल नहीं पता है, लेकिन उसकी टेल को वो तोड़ देता था। हालांकि आप कल्पना कर सकते हैं किसी भी डॉग के लिए बहुत ज़्यादा पीड़ादायक होता होगा। फिर अगर उस व्यक्ति को ऐसा लगता था कि ये जो डॉग है हेल्दी है तो वो उसको काट देता था, यानी कि मारने के बाद उसके टुकड़े करता था, उसके मीट को वो खा लेता था और उसके बाद जो भी फैट निकलता था उस डॉग से उसको वो लार्ड में चेंज कर देता था। लार्ड एनिमल फैट होता है जिसको आप कुकिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं, जैसे हमारे यहाँ वनस्पति तेल होता है, वनस्पति घी होता है, उसी तरीके से ये जानवरों का फैट होता है जिसमें कई सारे लोग कुकिंग करना पसंद करते हैं। तो इस डॉग के फैट को लार्ड बनाने के बाद ये इसको लोकल मार्केट में सेल करता था। हालांकि आप अनुमान लगा ही सकते हैं कि जो लोग इस लार्ड को ख़रीदते होंगे उनको बिल्कुल अंदाज़ा नहीं होता होगा कि ये जो भी फैट है ये किसी डॉग से निकला है। बाकी बहुत सारे ऐसे एनिमल्स हैं जिनके लार्ड को आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन डॉग लार्ड को यूज़ करना अपने आप में बहुत ज़्यादा हॉरिफिक है। दूसरी तरफ जो पीटर था उसको ये सारी चीज़ें होते देखना, यानी कि डॉग्स को टॉर्चर वगैरह होते देखना बहुत ज़्यादा पसंद था। और जब वो व्यक्ति बीस्टियलिटी परफॉर्म करता था वो सब चीज़ें भी पीटर को बहुत ज़्यादा पसंद आती थीं। फिर धीरे धीरे पीटर भी इन सारी चीज़ों में इन्वॉल्व होता चला गया।
फोर्टीन ईयर्स की एज होने तक पीटर को लगने लगा था कि उसको किसी लड़की से दोस्ती करनी चाहिए और उसको एक नॉर्मल रिलेशनशिप में शायद कदम रखना चाहिए, वो ये सोच रहा होगा। उसने एक लड़की को अप्रोच किया। जब भी वो किसी लड़की के पास जाता था, उससे बातचीत करता था, तो हमेशा उससे ऊट पटांग बातें करना शुरू कर देता था। वो उनसे डायरेक्टली फिजिकल रिलेशन बनाने की बात करता था और ये सारी चीज़ें सुनकर जो लड़कियां थीं वो समझ जाती थीं कि वो एक बहुत ही psycho टाइप का लड़का है। वो उससे दोस्ती ख़त्म कर देती थीं, बातचीत करना बंद कर देती थीं और उसके बाद वो अकेला रह जाता था। वो सोचता था कि ये लड़कियां मुझसे दोस्ती क्यों नहीं कर रही हैं। पीटर को धीरे धीरे सारी की सारी लड़कियों ने रिजेक्ट कर दिया। उसे ऐसा लग रहा था कि वो किसी भी लड़की से कभी भी दोस्ती नहीं कर पाएगा। फिर एक दिन पीटर जंगलों के बीच में से गुजर रहा था। उसको जंगलों में जाने का, वहाँ पर टाइम स्पेंड करने का बहुत ज़्यादा शौक़ था, बहुत इंटरेस्ट था। तो जब वो वहाँ से जा रहा था, अभी भी उसकी एज फोर्टीन ईयर्स ही है, तो उसको अचानक से एक स्क्वायरल ने, यानी कि एक गिलहरी ने काट लिया। उस गिलहरी ने इसकी फिंगर में इतना डीप काटा कि ऐसा लग रहा था कि स्क्वायरल के जो टीथ हैं वो उसकी उंगली में ही टूट जाएंगे। जब पीटर उस गिलहरी को अपनी उंगली से नहीं निकाल पा रहा था, नहीं हटा पा रहा था, तो उसने उस गिलहरी के गले को पकड़ लिया और ज़ोर से उसके गले को दबाने लगा। जब उसने इस स्क्वायरल के गले को दबाया और धीरे धीरे वो स्क्वायरल इस कारण से मारी गई, वो बिल्कुल सुस्त होकर उसकी उंगली में लटक गई, उसके दांत भी उसकी उंगली से बाहर आ गए। तब पीटर ने फील किया कि वो इजैकुलेट कर चुका है और ये चीज़ देखकर कि वो इन सारी चीज़ों से अराउज़ हो रहा है, वो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो गया। वो समझ गया कि शायद वो इन्हीं सारी चीज़ों की तलाश में था। इसके बाद पीटर ने डिसाइड किया कि वो बीस्टियलिटी में और ज़्यादा अंदर घुसेगा, वो उसको और ज़्यादा एक्सप्लोर करेगा। अब पीटर पास में स्थित एक शीप फार्म में गया। इस फार्म में घुसने के बाद उसने शीप को असॉल्ट किया और इन सारी चीज़ों में उसको काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा था। फिर धीरे धीरे पीटर को लगने लगा कि उसको इतना अच्छा महसूस नहीं हो रहा है क्योंकि शायद वो जो जानवर है वो टॉर्चर नहीं हो रहा है। अब वो जब भी उस फार्म में घुसता था वो अपने साथ एक नाइफ़ लेकर जाता था और उस नाइफ़ को वो लगातार उस शीप में स्टैब करता रहता था जब वो उसको असॉल्ट कर रहा होता था। और ये सारी चीज़ें करने में जबकि वो ब्लड देखता था उसको बहुत ही ज़्यादा अच्छा महसूस होता था, बहुत ज़्यादा थ्रिल होता था। फिर धीरे धीरे उसने महसूस किया कि उसको असॉल्ट करने में इतना अच्छा नहीं लगता है जितना अच्छा उसको ब्लड देखने में लगता है। तो अब वो उस फार्म में घुस जाया करता था केवल शीप की हत्या करने के लिए। वो एक ना एक शीप को चुनता था और उसको मार डाला करता था। ऐसा वो अक्सर किया करता था और इन सारी चीज़ों को करने में वो बहुत अराउज़ हो जाता था। इन टॉर्चर्स को करने से ही वो इजैकुलेट हो जाता था और वो समझ गया था कि उसको शायद इसी चीज़ की अब तलाश थी।
फिर धीरे धीरे वो शीप से बोर हो गया। उसके बाद वो पिग्स की तरफ शिफ्ट कर गया। उसने धीरे धीरे पिग्स को मारना शुरू कर दिया। एक बार वो एक पार्क से होकर गुजर रहा था, उसने हंसों का एक जोड़ा देखा। उन हंसों के जोड़े में से उसने एक स्वान को, यानी कि एक हंस को पकड़ लिया। उसने उस बेचारे हंस की गर्दन को बीच में से तोड़ दिया और फिर पीटर ने महसूस किया कि उसके मन में इच्छा जाग रही है उसके ब्लड को पीने की। वो चाहता था कि वो उस नेक में मुंह लगाकर उसके ब्लड को पी ले, और यही पीटर ने किया भी। जैसे ही उसने उस बेचारे पक्षी के ब्लड को पिया, वो तुरंत ही इजैकुलेट कर गया। और इस वीडियो में आप इस वर्ड को पता नहीं कितनी ही बार सुनेंगे, क्योंकि ये केस अपने आप में बहुत ज़्यादा वियर्ड है, बहुत अजीब है। अगले दो सालों तक, यानी कि टू इयर्स तक, पीटर यही करता रहा। वो कभी भी किसी पार्क में चला जाता था, किसी फार्म में घुस जाता था, वो जानवरों को मार देता था। मारने के बाद उसको बहुत अच्छा महसूस होता था और अगले दो सालों तक वो यही करता चला गया, यही करता चला गया। धीरे धीरे पीटर महसूस करने लगा कि उसको ब्लड से बहुत ज़्यादा लगाव है, ब्लड उसको बहुत ज़्यादा एक्साइट कर देता है। ना सिर्फ वो ब्लड को देखकर एक्साइट होता है, बल्कि अगर वो ब्लड के बारे में सोचता था तब भी वो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो जाता था और इजैकुलेट कर जाता था। ब्लड के प्रति उसका इतना ज़्यादा प्यार था, इसी कारण से उसका नाम, एक nickname the vampire of Dusseldorf भी था। फाइनली हम लोग नाइनटीन हंड्रेड्स की तरफ चलते हैं। 1901 का साल आ चुका था। पीटर अब 18 ईयर्स ओल्ड हो चुका था। पीटर ने अपना ये सारा का सारा असॉल्ट, अपना सारा का सारा ये डिस्टर्बिंग बिहेवियर जारी रखा। कुछ और साल गुजर गए, तब तक इसके जो पिता थे ये जेल से रिहा हो चुके थे, लेकिन अभी भी वो बिल्कुल सेम पर्सन थे जो कि वो जेल जाने से पहले थे। उनको छोड़ दिया गया था, वो वापस अपने वाइफ और अपने बच्चों के पास लौट चुके थे। उन्हीं बच्चों के पास जिसे उस व्यक्ति ने असॉल्ट किया था, जिसके लिए उसे सज़ा मिली थी। वो अपना सबक कभी भी नहीं सीखे। वो लगातार अपने बच्चों को पीट रहे थे, अपनी वाइफ को पीट रहे थे, उसे असॉल्ट कर रहे थे अपने बच्चों के सामने, साथ ही अपने बच्चों को भी असॉल्ट करते जा रहे थे। फाइनली उनकी वाइफ को रियलाइज़ हुआ कि बहुत हो चुका है। उसने डिवोर्स के लिए फ़ाइल कर दिया। अपने बच्चों को लेकर वो अपने पति से अलग हो गई। अब जो पीटर था उसने भी ये डिसाइड कर लिया था कि अब घर छोड़ने का समय आ चुका है। उसने भी अपनी माँ का घर छोड़ दिया। फिलहाल उसकी माँ अकेली रह रही थी। वो डसलडोर्फ के थोड़ा सा बाहर ही शिफ्ट कर गया, यानी कि टाउन के बाहर ही रह रहा था। यहाँ पर इस केस में एक सिग्निफिकेंट घटना होती है, क्योंकि यहाँ पर आने के बाद पीटर को अपनी पहली ऑफिशियल गर्लफ्रेंड मिलती है। फाइनली पीटर ने शायद ये रियलाइज़ कर लिया था कि जानवरों से आगे बढ़ना चाहिए, इंसानों की तरफ भी दोस्ती का हाथ बढ़ाना चाहिए। अब इसकी ये जो गर्लफ्रेंड थी वो एक सेक्स वर्कर थी, वो इससे दो साल बड़ी थी और उसके बाद इन दोनों ने साथ में रहना शुरू कर दिया।
अब जब पीटर अपनी गर्लफ्रेंड के साथ होता था तो उसको उसकी गर्लफ्रेंड बिल्कुल भी एक्साइट नहीं करती थी, क्योंकि वो चाहता था कि इनके रिलेशनशिप में वॉयलेंस भी इन्वॉल्व हो। वहाँ पर क्योंकि जानवर नहीं थे, वो उनको चाकू नहीं मार सकता था, लेकिन अब उसने डिसाइड कर लिया था कि वो अपनी गर्लफ्रेंड को पीटेगा और उसने ये सारी चीज़ें करना शुरू कर दिया। शुरुआत में तो उसकी जो गर्लफ्रेंड थी वो इन सारी चीज़ों को मानने के लिए राज़ी हो गई, लेकिन जब इसकी ये जो बीटिंग थी, ये जो मारपीट थी, ये बहुत ज़्यादा बढ़ गई, यहाँ तक कि वो अपनी गर्लफ्रेंड का गला वगैरह भी दबाने लगा, तब उसकी गर्लफ्रेंड को महसूस हुआ कि ये बहुत ज़्यादा हो रहा है। एक बार तो पीटर ने उसका गला इतनी ज़ोर से दबा दिया था कि वो लगभग मरते मरते बची। इसकी गर्लफ्रेंड ने डिसाइड कर लिया कि अब मैं इसको डील नहीं कर सकती। उसने पीटर की रिपोर्ट कराने का मन बनाया। वो पास के पुलिस स्टेशन पहुंची, पुलिस में रिपोर्ट किया। पीटर को यहाँ पर अरेस्ट कर लिया गया। उसको एक हफ्ते के लिए जेल भेजा गया, लेकिन एक हफ्ते के बाद ही उसको रिहा कर दिया गया। एक हफ्ते की जेल पूरी करके जब पीटर बाहर आया तो जल्दी ही उसने एक नई रिलेशनशिप शुरू की। ये जो नई महिला थी, जो कि उसकी नई गर्लफ्रेंड बनी, उसकी एक सिक्सटीन ईयर्स ओल्ड बेटी भी थी। अब ये सारे के सारे रिलेशनशिप जो नए शुरू हुए पीटर के लिए, ये सब भी उसके लिए काफ़ी बोरिंग थे। अब उसने अपनी इस नई गर्लफ्रेंड को भी पीटना शुरू कर दिया, उसे चोक करना शुरू कर दिया और एक तरह से इसकी जो नई गर्लफ्रेंड थी वो भी इन सारे टॉर्चर से बहुत ज़्यादा परेशान हो गई। जब भी ये इसका विरोध करने की कोशिश करती थी, पीटर हमेशा धमकी देता था कि मैं तुम्हारी हत्या कर दूंगा। इसके बाद लकीली पीटर को जेल हो गई। ये जो उसको जेल हुई थी, ये एक चोरी के इल्ज़ाम में हुई थी। इसका इसकी इस गर्लफ्रेंड से या पुरानी गर्लफ्रेंड से कोई भी लेना देना नहीं था। अब वो prison चला गया। इस बार उसको आठ महीने की यानी कि एट मंथ्स की जेल हुई थी। जब एट मंथ्स की जेल पूरी करके ये बाहर निकला तो ये दोबारा से उसी महिला के पास गया, लेकिन इस बार उसके रिलेशनशिप इस महिला से ना होकर उसकी बेटी के साथ हुए और इस बेटी के साथ उसके जो रिलेशनशिप थे वो बहुत ज़्यादा वियर्ड थे। उस समय नाइनटीन ओ टू था, पता नहीं उस समय एज ऑफ कंसेंट क्या होती होगी, लेकिन मुझे ऐसा पूरा यकीन है कि उस समय की एज ऑफ कंसेंट आज की एज ऑफ कंसेंट से ज़्यादा ही होती होगी। अब उसने अपनी इस नई गर्लफ्रेंड को भी बहुत ज़्यादा टॉर्चर करना शुरू कर दिया। तो इसने सारी बात अपनी माँ को बता दी और इन दोनों ने डिसाइड किया कि पीटर का घर छोड़कर इसकी जो बेटी है वो बाहर निकल जाएगी। अब इन लोगों ने जैसे ही इसके घर से वॉकआउट किया, पीटर ऑब्वियसली इस बात से बिल्कुल खुश नहीं था। उसने गन उठाई और इन दोनों के ऊपर फायर करना शुरू कर दिया, लेकिन उसका निशाना कुछ ज़्यादा खास नहीं था। ये दोनों ही माँ बेटियाँ वहाँ से भागने में कामयाब रहीं और जब वो शूट कर रहा था इन दोनों के ऊपर, तभी अचानक उसने महसूस किया कि वो इजैकुलेट कर चुका है। आप समझ ही सकते होंगे कि ये व्यक्ति कितना ज़्यादा मेंटली सिक था।
अब इससे पता चल गया कि अगर ये किसी व्यक्ति को गोली मारता है या उसके ऊपर फायर करता है तो वो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो सकता है। अब इसने डिसाइड किया कि एक लड़की जो कि कभी उसके साथ पढ़ा करती थी, वो उसके बारे में फैंटेसी करने लगा कि वो उसको गोली मार रहा है। धीरे धीरे इसकी जो फैंटेसी थी ये बहुत ज़्यादा बढ़ने लगी। हो सकता है कि वो उन लड़कियों में से एक रही हो जिसको इसने अप्रोच किया था और उसने दोस्ती के लिए मना कर दिया था। अब क्योंकि ये लड़की कई साल पहले इसके साथ पढ़ती थी तो उसको ढूंढना इसके लिए काफ़ी मुश्किल था, लेकिन अब ये सच में चाहता था कि ये उस लड़की को ढूंढे और उसके ऊपर फायर करे। फिर इसने उस लड़की का पता लगाना शुरू किया। उसको धीरे धीरे पता चल गया कि वो लड़की कहाँ रहती है। एक तरह से उसने उसके घर के पास ही कैंप लगा लिया। वो हमेशा उसको स्टॉक करता रहता था। वो देखता था कि उसका क्या रूटीन है। फिर एक दिन इसने डिसाइड किया कि वो उस लड़की को गोली मार देगा। ऐसा करने के लिए ये उस लेडी के या उस लड़की के घर पर पहुंचा, उसकी विंडो पर पहुंचा और उसने उस विंडो से उस लड़की के ऊपर निशाना लगाया। लेकिन उसका निशाना कोई ख़ास अच्छा था नहीं, जैसा कि पहले भी साबित हो चुका था। थैंकफुली वो लड़की सर्वाइव कर गई, उसको कोई भी गोली नहीं लगी। लेकिन पीटर को अब फिर से अरेस्ट कर लिया गया और उसको जेल भेज दिया गया। लेकिन शायद आपको ये जानकर बहुत आश्चर्य होगा कि किसी को मारने की कोशिश करने के लिए उसको सिर्फ एक साल की सज़ा हुई। वो सिर्फ एक साल के बाद जेल से बाहर आ गया और उस समय 1905 का साल चल रहा था। बाहर आने के बाद पीटर ने ये डिसाइड किया कि वो जर्मन आर्मी को ज्वाइन करेगा। उस समय उसकी उम्र केवल 22 ईयर्स थी और इतनी छोटी सी उम्र में ही वो पता नहीं क्या क्या कांड अभी तक कर चुका था। फिलहाल उसने आर्मी ज्वाइन कर ली। अभी उसको फ्रांस भेज दिया गया ताकि वो वहाँ पर अपनी सेवाएं दे सके। लेकिन पीटर को यह आर्मी की लाइफ बिल्कुल भी पसंद नहीं आई। वो एक नार्सिसिस्ट था। वो चाहता था कि सब कुछ उसके कंट्रोल में रहे, लेकिन आर्मी में आपको खुद कंट्रोल में रहना पड़ता है, सब कुछ किसी सिपाही के या किसी वेटरन के कंट्रोल में नहीं होता है। इसके बाद वो आर्मी से भाग गया क्योंकि उसको भागने की आदत थी। अब पीटर वहाँ से तो भाग आया, लेकिन उसको ये महसूस हुआ कि उसको आर्सन को देखकर यानी कि आगजनी को देखकर भी बहुत ज़्यादा प्लेजर महसूस होता है। अब पीटर इधर उधर घूमता रहता था। वो बहुत सारी चीज़ों में आग लगा दिया करता था। वो लोगों के भूसे के ढेर में आग लगा दिया करता था, उनकी फसलों में आग लगा दिया करता था, जो उनके बाड़े थे जिसमें जानवर रहते थे। और जब वो जानवर उस बाड़े के अंदर मौजूद होते थे उसके बाद भी वो उनमें आग लगा दिया करता था। फिर पीटर को एक बार फिर से गिरफ्तार कर लिया गया। अब पता नहीं उसे आर्सन के लिए गिरफ्तार किया गया था या चोरी के लिए गिरफ्तार किया गया था, लेकिन फाइनली एक बार फिर से उसको गिरफ्तार कर लिया गया। इसको गिरफ्तार करने के बाद जब ये पता चला कि ये आर्मी से भागा हुआ है यानी कि एक भगौड़ा है, तब इन लोगों ने डिसाइड किया कि इसके पनिशमेंट को थोड़ा और हार्ड करना चाहिए। अब इसको आठ साल की जेल की सज़ा सुनाई गई।
इसके बाद ये जेल में रहने लगा। इसके जो दूसरे सेक्स ऑफेंडर्स थे वो फ्रेंड बन गए। ये उनसे तरह तरह की ऊटपटांग बातें करने लगा, वो उनका मुखिया बन गया और यहीं पर इन लोगों ने उसे नाम दिया किंग ऑफ द परवर्ट्स, क्योंकि वो हर तरह के सेक्स ऑफेंस की बात करता था। वो इनको गाइड करता था कि किस तरह से इस तरह के क्राइम करने चाहिए ताकि वो और ज़्यादा सेडिस्टिक बन जाएं और तुम्हें और ज़्यादा अच्छा लगे, साथ ही तुम पकड़े भी ना जाओ। इसके अलावा उसने अपने सारे इनमेट्स को एक बहुत ही डिस्टर्बिंग स्टोरी सुनाई थी। इसने इन लोगों को बताया था कि एक बार इसने एक औरत को काट लिया था और उसके बाद उसके ब्लड को पीना शुरू कर दिया था। उसने इन कैदियों को बताया था कि ये आज तक का उसका सबसे बड़ा इंजॉयमेंट था। ये जेल के ऑफिशियल्स के लिए एक बहुत बड़ा सिरदर्द बना हुआ था। हमेशा गार्ड्स के द्वारा उसको कन्फ्रंट किया जाता था। कई बार उसको सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में भेज दिया जाता था और कोई भी गार्ड इसको ना तो पसंद करता था और ना ही अच्छी तरीके से ट्रीट करता था। कई बार ये गार्ड्स इसको बुरी तरीके से पीटते थे, इसको खाना नहीं देते थे और इसको चेन से बांध कर भी रखा जाता था। एक बार तो इसको तीन हफ्तों तक लगातार बेड से चेन से बांध कर रखा गया। पीटर को ये ट्रीटमेंट बिल्कुल भी पसंद नहीं था, वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता था। एक बार उसने अपनी खुद की जान लेने की भी कोशिश की, लेकिन अनसक्सेसफुल रहा। एक बार उसने अपनी मेन आर्टरीज़ को काट लिया था, यानी कि नसों को काट लिया था, बहुत ज़्यादा खून बह गया था, लेकिन फिर भी वो बच गया। जब उसके शरीर से खून बह रहा था तो वो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो गया अपने ही खून को देखकर, बहुत ज़्यादा अराउज्ड हो गया। जब उसे हॉस्पिटल ले जाया गया तो वो लगातार डॉक्टर से बातें कर रहा था, वो अपने ब्लड के बारे में और ज़्यादा जानना चाहता था। जब भी पीटर को सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में भेजा जाता था, वो हमेशा अजीब अजीब सी कल्पनाएं करता था अपना टाइम पास करने के लिए। उसकी सबसे ज़्यादा रोमांचक कल्पना ये थी कि वो एक बहुत बड़े ग्रुप में है, एक भीड़ में है, उसके हाथ में एक चाकू है, वो भीड़ में आगे बढ़ता जा रहा है, लोगों को चाकू मारता जा रहा है। फाइनली एक औरत उसको दिखती है, वो उसका पूरा पेट काट देता है और उस औरत का ब्लड पूरा सड़कों पर बह रहा है। ये सारी चीज़ें सोचकर, इमेजिन करके वो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होता था, उसको बहुत अच्छा लगता था। और धीरे धीरे जैसे जैसे पीटर की सज़ा ख़त्म होती जा रही थी, वो पूरी तरह से एक vampire बनता जा रहा था। अब हम 1913 की तरफ चलते हैं। अब तक पीटर की उम्र 30 इयर्स हो चुकी थी। उसने अपनी आठ साल की सज़ा पूरी कर ली थी। अब उसको prison से रिलीज़ कर दिया गया। पिछले कई सालों से अपने सॉलिटरी कन्फाइनमेंट के दौरान पीटर ने यही फैंटेसाइज किया था कि वो किस तरीके से मर्डर करेगा, वो किस तरह से ब्लड को देखना चाहेगा। तो इन सारी चीज़ों को अब उसको सच्चाई में बदलना था।
Twenty fifth of May 1913 के दिन पीटर एक घर में घुसा। वो शायद चोरी करने के लिए इस घर में घुसना चाहता था, लेकिन जब वो इस घर में घुसा तब उसने पाया कि यहाँ पर कोई बहुत ज़्यादा कीमती चीज़ें तो नहीं हैं, लेकिन उसको एक छोटी सी लड़की एक बेडरूम में मिली। इस लड़की का नाम था क्रिस्टीन क्लाइन। ये जो क्रिस्टीन नाम की लड़की थी ये सिर्फ टेन इयर्स ओल्ड थी। जब पीटर इस घर में घुसा तो वो आराम से अपने घर के कंफर्ट में सो रही थी। जब पीटर ने क्रिस्टीन को देखा तो उसके अंदर मर्डर की फैंटेसीज एक बार फिर से जागने लगी। वो क्रिस्टीन के पास पहुंचा, सीधे अपने हाथ उसके गले पर रखे और अब वो क्रिस्टीन का गला दबाने लगा। जो क्रिस्टीन थी वो ऑब्वियसली नींद से जाग गई। उसको कोई आइडिया ही नहीं था कि नींद में ये उसके साथ क्या होने लगा। जैसी क्रिस्टीन ने पीटर को देखा वो ज़ोर ज़ोर से चीखने चिल्लाने लगी, लेकिन सैडली उसके जो पेरेंट्स थे वो उसकी चीखें सुनकर जगे नहीं, हो सकता है उन तक आवाज़ ना पहुंच पाई हो। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि अगर उसके पेरेंट्स जाग भी जाते, वहाँ पर आ भी जाते, तो उससे भी पीटर को कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला था। वो अपनी हरकतें जो कि वो कर रहा था उनको रोकने वाला नहीं था। अब क्रिस्टीन ने पीटर के हाथ पैरों को अपने नाखूनों से खरोंचना शुरू कर दिया, यानी कि स्क्रैच करना शुरू कर दिया। वो अपनी ज़िंदगी के लिए बहुत बुरी तरीके से लड़ रही थी, लेकिन सिर्फ दो मिनट के बाद ही क्रिस्टीन बेहोश हो गई और उसके बाद वो मारी गई। इसके बाद पीटर ने उसका रेप किया। रेप करने के दौरान उसने अपने जेब से एक चाकू निकाला और क्रिस्टीन के गले को बाएं से दाएं की तरफ पूरी तरह से काटना शुरू कर दिया और ये देखकर उसको बहुत अच्छा लग रहा था। क्रिस्टीन की हत्या करने के बाद पीटर आराम से उस घर से निकल गया, वहाँ से भाग गया। बाद में उसके माता-पिता को क्रिस्टीन की लाश मिली होगी, लेकिन अगले दिन वो फिर से सीन ऑफ क्राइम पर लौटा। वो देखना चाहता था कि वहाँ पर क्या चल रहा है। जब दूर से उसको कुछ भी समझ में नहीं आया कि पुलिस वहाँ पर क्या कर रही है, किसके ऊपर शक कर रही है, तब वो क्रिस्टीन के घर के बगल में मौजूद एक पब में गया, वहाँ पर बैठ गया। वो कस्टमर्स को बातें करते हुए सुन रहा था। लोग वहाँ पर बात कर रहे थे कि यहाँ पर कितना हॉरिफिक क्राइम हुआ है, केवल टेन ईयर्स ओल्ड वो लड़की थी जिसको मार दिया गया है। और पीटर ये सुनकर फूला नहीं समा रहा था, उसको बहुत ही अच्छा लग रहा था, बहुत थ्रिलिंग महसूस हो रहा था। उस पब में बैठे बैठे ये सारी बातें सुनते हुए वो फिर से इजैकुलेट कर गया। फिर क्रिस्टीन के माता-पिता ने उसका अंतिम संस्कार कर दिया, उसको दफना दिया गया। और जब क्रिस्टीन को एक कब्र में दफना दिया गया तब पीटर उसकी कब्र में करीब करीब हर दिन जाया करता था। वो उसके कब्र की मिट्टी को छुआ करता था और ये छूकर, यानी कि उसकी कब्र की मिट्टी को छूकर उसको बहुत ही अच्छा महसूस होता था। और आप समझ ही सकते हैं कि जब उसको अच्छा महसूस होता था तो फिर उसके साथ क्या होता होगा। आपने ठीक ही गैस किया, वो उसके बाद इजैकुलेट कर जाता था।
ऑब्वियसली पीटर के बारे में किसी को भी कुछ भी पता नहीं था। जब पुलिस ने इन्वेस्टिगेशन की तो अनफॉर्चुनेटली क्रिस्टीन के अंकल पर शक किया गया और उनके ऊपर उसके मर्डर के चार्जेस लगाए गए। और ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि क्रिस्टीन के मर्डर से सिर्फ एक दिन पहले उन अंकल का इसकी फैमिली के साथ बहुत बड़ा आर्ग्यूमेंट हुआ था। अब सभी लोगों ने यही अनुमान लगाया कि यही अंकल बदला लेने की कोशिश कर रहे होंगे, क्योंकि उनकी फैमिली का और कोई भी दूर दूर तक दुश्मन नहीं था। उन अंकल को अरेस्ट कर लिया गया, उनके ऊपर क्रिस्टीन के मर्डर के चार्जेस लगाए गए। हम 1913 की बात कर रहे हैं, उस समय कोई डीएनए एविडेंसेस वगैरह वैल्यू नहीं करते थे, उन चीज़ों की कोई अहमियत ही नहीं थी क्योंकि डीएनए वगैरह की उस समय तक खोज ही नहीं हुई थी। अब जब पीटर को इस समय भी पकड़ा नहीं गया तो उसका कॉन्फिडेंस और ज़्यादा बढ़ गया, क्योंकि आपको याद होगा कि वो बचपन में भी दो मर्डर करके बच गया था। अब उसने बार बार इस तरह के अटैक करने का डिसीज़न लिया। अगले कुछ महीनों में पीटर ने वायलेंट अटैक्स की एक श्रृंखला शुरू की। हालांकि इस बारे में कोई भी पुख्ता जानकारी नहीं है कि उसने एक्चुअल में कितने मर्डर्स किए, कोई भी नंबर नहीं है कंफर्म्ड मर्डर्स का, लेकिन ये माना जाता है कि उसने बहुत सारे लोगों को मारा। वो एक एक्स लेकर यानी कि एक कुल्हाड़ी लेकर निकल जाया करता था। जब भी ये अकेले में किसी व्यक्ति को देखता था, ये कुल्हाड़ी से उसके ऊपर अटैक कर देता था। और क्योंकि इसको ब्लड को देखकर काफ़ी अच्छा महसूस होता था, तो इस फीलिंग को बार बार महसूस करने के लिए ये लोगों पर लगातार अटैक कर रहा था। वो लोगों के ऊपर अटैक करता था, कुल्हाड़ी से उनका सिर पूरी तरह से फाड़ देता था। उसके बाद वहाँ से भागकर पास में ही कहीं छुप जाया करता था और धीरे धीरे उनको मरता हुआ देखता था, किस तरह से ब्लड बाहर आ रहा है, किस तरह से वो व्यक्ति तड़प रहा है, बचने की कोशिश कर रहा है। ये सब कुछ देखकर उसको बहुत ही अच्छा महसूस होता था और ऑब्वियसली वो इजैकुलेट कर जाता था। ऐसा भी बताया जाता है कि इसी दौरान पीटर ने एक सोते हुए आदमी को उसके ऊपर भूसा रखकर आग लगा दी थी और उसको जिंदा जला दिया था। अब हम जुलाई ऑफ 1913 की तरफ चलते हैं। अभी तो पीटर को और ज़्यादा क्राइम्स करने थे, लेकिन अब उसके हाथ में एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट चीज़ आ चुकी थी और ये इम्पॉर्टेंट चीज़ थी एक स्केलेटन की। अब ये स्केलेटन की क्या होती है और इससे इसने आगे चलकर क्या-क्या किया, ये मैं आपको नेक्स्ट पार्ट में बताऊंगी। तब तक के लिए आप लोग मुझे बताइए कि ये स्टोरी आपको कैसी लग रही है और आप डिसगस्टेड महसूस कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। फ़िलहाल जाते जाते इस वीडियो को आप लाइक कर दीजिएगा, चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर दीजिएगा। मैं सिर्फ एक या दो दिनों में ही इसका नेक्स्ट पार्ट लेकर श्योरली आ जाऊंगी। Thank you so much for listening to my stories. Thank you so much.